इवी के साथ बदलते धरत की शाथ नमस्कार किसान समचार में आपका स्वागत है मैं हूँ रेशमा आपके साथ नज़र डालते हैं इस वक्त की हैडलाइंस पर MSP पर संयुक्तिसान मोर्चक की तरफ सी नाम ना दिये जाने के लंबे इंतिजार के बाद केंडरे सरकार ने गठित की समिती पूर्वत करशी सची संजे अगरवाल के अध्यक्ष्टावाली समिती में 16 लोगों के नाम शामिल केंडरे करशी मंद्री नरेंदे सिंग्तोमर ने कहा MSP की और अधिक प्रभावी बनाने की कोशिश रिशिवे खादे शेतर में भारत के काम की वर्ल्ड पूर्ट प्रोग्राम के कारेकारी निदे शकने की सरहाना केंडरे करशी मंद्री नरेंदे सिंग्तोमर के साथ बातचीत में डेविड बेसली ने दुनिया में खाद ब्यान की सुचारू आपोरती के लिए भारत के साहियों की चताईयों में तोमर को अगले वर्ष अंधराश्री पोशक अनाज वर्ष भारत की अगवाई में मनाने का मिला आश्वास है उत्र प्रदेश के मिर्जापूर में करीब सी लागत की लागत से बनाया गया मिनी सेंटर ओफ अच्चिलेंस और द्यान विभाग द्वारा संचारलित इसराइल की कृष्ची तखनीक की आधार पर बनाई गई है नर्सरी सेंटर में आधुनिक तरियके से रोग मुक्त पौधे किये जा रहे हैं तयार शिम्ला मिर्च, मिर्च, करेला, गोभी, टमाटर और पपीते के पौधे हो रहे हैं तयार शेत्रिये मौसमें ग्यान केंदी ग्यानों सारा सम्में अगली कुई चिनों में विजली गिरने और भारी से बहुत भारी वर्ष की संभावना राज्य में अब तक 382 हेक्टर करशी भूमी पानी में डूबी, उधर गुजरात और महराश्टर में बारिश से रहात मिलने के आफ़ार दिले अन्सियार में 20, 21 और 22 जुलाई को अच्छी बारिश की समभावना और अब समचार वस्तार से किसान अंदोलन खत्म होने के बाद सरकार ने सेयुक्त किसान मौचा से MSP के लिए गठित होने वाली कमेटी के लिए तीन नाम मांगे थे लंबे इंतजार के बाद जब नाम नहीं आया तो सरकार ने विशेशग्यों की समिती गठित कर दी है केंदरी सरकार ने कर्शी शेतर वे बदलाओ और किसानों की आए बढ़ाने के लिए एक बड़ा फैसला लेते हुए नियुनतम समर्थ हनमूले MSP क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन और नेचरल फॉर्मिन के लिए कमेटी गठित कर दी है कर्शी कानूनों के खिलाफ किसान अंदोलून करने वाले सयुक्त किसान मोर्चा आपसी लड़ाई में दिसंबर 2021 से अब तक अपने तीन प्रते नधियों के नाम नहीं दे पाया है उनकी और से नाम आने का लंबा इंतजार करने के बाद सरकार ने कमेटी घोशित कर अब गेंद MSP की गारंटी मांगने वाले किसानों के पाले में जाल दी है इस कमेटी में 16 लोगों के नाम हैं जिन में करशी और सहकारिता शेत्री के विशेशक दे शामिल है ये कमेटी MSP की और प्रभावी वपारदर्शी बनाने का काम करेगी ताके किसानों की इंकम में इजाफ़ा हो पूर्विकरशी सचिव संजी अगरवाल को इस कमेटी का ध्रक्ष बनाया गया है सरकार ने इसके लिए जो नोटिफिकेशन चारी किया है इसके मताबिक अब भी सेयुक्त किसान मोर्चा की ओर से नाम आने पर तीन सदस्यों को शामल किया जाएगा यानि कमेटी में जगह मिलेगी सरकार ने दूसरे किसान संगठनों से पांच नाम शामल किये हैं इनमें गुर्वन्त पाटिल, कृष्णवीर चौधरी, प्रमोत कुमार चौधरी, गुणी प्रकाश और पाशा पटेल का नाम शामल है इनमें से अधिकाश नाम सरकार समर्थक हैं इसमें सहकारिता शेत्र को भी प्रतिन दित्व दिया गया है इस शेत्र में इफको के चेर्में दिलिप संगाणी और सहकारिता वकरशे विशेशक के विनोध आनन की नाम है केंद्रे करशेवं किसान कल्यान मंत्री नरेंडर सिंग तोमर ने MSP समिती के गठन के बारे में बताया कि पिसले दिनों प्रधान मंत्री ने MSP की और अधिक परभावी बनाने के लिए काम किये जाने की नरदेश दिये थे इसे संधर्व में ये समिती गठित की गई है भारती जनता पार्टी की सरकाव और प्रधान मंत्री नरेंडर बोधी जी किसानों के हितों के प्रधिवद हैं और आने वाले कल में भी रहेंगे पिछले दिनों किसानों की समश्याओं पर विचार करने के लिए मानि प्रधान मंत्री जी ने कहा था कि MSP को प्रभावी और पारदर्सी बनाने प्राकरतिक खेती पर बल देने और क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन जैसे विश्यों पर विचार करने के लिए एक समीती बनाएंगे प्रधान मंत्री जी के गोश्णा के अनुसार सरकार ने समीती का गठन कर दिया है गजट नोटिफिकेशन हो गया है इस समीती में किसान भी है अर्षास्री भी है राज्य सरकारें भी है नीतियायोग भी है और बाकि जो आवश्यक पक्ष होने चाहिए सबी पक्षों को इस समीती में सामिल किया गया है यह समीती अपना काम काच प्रारम करेगी और क्रसी को और उन्नत बनाने के लिए और क्रसी के समक्ष विद्वान चुनोतियों का कैसे सामना करें उसके लिए किस परकार की योजनाये बनाएं इस मामले में सलाओ और सुझाओ सरकार को देगी उन्होंने कहा कि जब किसान आंदोलन समाप्थ हुआ था उस समय किसानों के नेताओं से जो बात चीत हुई थी सरकार ने उसका पालन किया है जब आंदोलन समाप्थ हुआ आंदोलन के चो नेता थे उनसे जो बात हुई है उसका पालन किया गया है किसान, सेयुत किसान मोर्चा से हम लोगोंने कई बार हमारे अधिकारियों ने चर्चा की कि वो तीन नाम ठुजाएं उन्होंने नाम नहीं दिये तो आज भी कमेटी में आप देखेंगे कि वो इस्थान रिक्ट छोड़ा गया सरकार की तरफ से पूरी तरह पारदर्स्ता है और जो कहा गया है उस दिशा में सरकार आगे बढ़ रही किंड्रे कृषि एवं किसान कलियान मंत्री नरेंडरे सिंग् तोमर और वर्ल फूड प्रोग्रम् डब्लू आफ़ पी के कारिकारे नदेशक डेविड बेसली के बीज सोमवार कुनेई दिल्ली में बैठक हुई इस दोरान बेस्ली ने कृशी एवं खादे शेत्र में भारत के कामकाज की खुल कर सरहाना करते हुए अपेक्षवयत की के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ मिलकर दुनिया में खाद्यान की सुचारू आपूर्ती के लिए भारत अपना सहयोग प्रदान करता रहेगा तोमन ने बेसली सहित वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के प्रतिनिधी मंदल का स्वागत करते हुए कहा कि भारत बार WFP खादि सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कृषिशी शेत्र में 1968 से घनिश्टता से काम कर रहा है तोमन ने किसानों के कल्यान के लिए प्रधान मंत्री नरेंदर सिंग मोदी के नेतरत्व में भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे विभिन योजनाओं का जिक्रिकरते हुए कहा कि हमारी सार्वजनिक वितरन परणाली PDS के माध्यम से सरकार ने कुरोना महमारी के संकट काल मे भारत के 80 करोड लोगों को मुफ्त अनाज वितरित किया वहीं वसुधेव कुटमकम की भारत की प्राचीन परंपरा व महत्व को दर्शाते हुए तोमन ने कहा कि भारत ने अपने घरेलू आवशकताओं की पूर्ती करने के लावा दोनिया के अनेक देशों को भी खाद्या आमी बैठक में कृशी शेत्र में भारतिय प्रयासों के बारे में बताएंगे तोमर द्वारा ये बताने पर कि अगले वर्ष अंतराश्रीय पोशक अनाज वर्ष भारत की अगवाई में मनाया जाएगा बेसली ने इस सम्मद में WFP की ओर से पूर्ण सहयों का आश्वा और मध्यपरदेश सरकार नेक रशी मंतरी कमल पटील ने कहा कि किसानों की फसलों को प्रकरतिक आबदा के कारण शती होती है तो केंडर और राजे सरकार उसकी भरपाई करेगी उन्होंने कहा कि डिफॉल्टर रिणी और वन ग्रामों के छोटी किसानों से मेरा आगरे है कि वे इस योजना का लाब सरूर उठाएं अगर उनकी फसल खराब हो जाए तो इसकी शती पूर्टी की जा सके कम प्रेमियम जमा कर इस योजना से जुड़े बागे का प्रेमियम केंडर और राजे सरकार भड़े की मंतरी पटेल ने कहा कि बावन जिलों में बावन किसान रत रवाना किये गए हैं जो प्रादेश की 23,000 ग्राम पंचायतों में जाएंगे जहां संगोष्टी के साथ किसान चौपा लगा कर फसल बीमा योजना के लाब और उसकी प्रकरिया को समझाएंगे डिफॉल्टर रिणी के साथ वन ग्रामों के छोटे किसानों को राजस्व ग्रामों से जोड़ कर पहली बार बीमा कराया जा रहा है और डॉक्टर श्यामव रसाद मुखर जी रोरबन मिशन के तहट उत्तर प्रदेश मिर्दापूर के पठेरा कला गाउं में करीब 80 लाकी लागत से मिनी सेंटर आफ अक्सिलन्स बनाया गया है उद्यान विभाग के दोरा संचालित इसराइल की करशी तकनीक के आधार पर नर्सरी बनाये गई है इस सेंटर में किसानों को आधुनिक तरीके से तैयार रोग मुक्त पौधे मात्र एक रुपे प्रती पौधे के मूले पर दिये जा रहे हैं उद्यान अधिकारी मेवा राम का कहना है कि उद्यान में हाइटेक तकनीक से स्वस्थ और रोग रहित पौध तयार की जा रही है इस वर्शब तक 17 किसानों को करेब 2 लाग पौधे दिये गए हैं नर्सरी में शिमला मिर्च, मिर्च, करेला, गोभी, टमाटर और पापीते के पौधे तयार किये जा रहे हैं ये पौधे उचिते देख भाल करने पर मरते नहीं हैं और उत्पादन भी सवागुना अधिक होता है कृशक भाई परमपरा का तरीके से सीड का डालते हैं नर्सरी तयार महवपादी समय से तो इसको देखते हुए डाक्टर स्यामा परसाद मुखरजी, रूर्बन मिर्च, योजिन अंतरगत, जनपद मिर्जापुर में 80,000,000 की लागत से हमारा मिनी सेंटर आफ एक्सेलेंस का निर्मान हुआ है और इसमें किसान का रुजहाम देखते हुए इतना बढ़ियां हो रहा है कि 2,00,000,000 पोदे यहां से उनको सप्लाई कर चुके हैं और 6,00,000 का अभी हमारे पास उनकी डिमांड है किसानों द्वारा मिर्जपूर के किसान ने बताया कि यहां मिर्च, टमाटर, गोभी, बैंगन, पपीता, आदी के पौदे भी तयार किये जाते हैं किसानों से जितनी बुकिंग मिलती है उतने ही पौदे तयार किये जाते हैं यह पौदे 20-22 दिनों से लेकर 35 दिनों में तयार हो जाते हैं इसमें मिर्चा लगेगा टमाटर, गोभी, बैंगन, पपीता का भी पौधा तयार करा जाता है रेट तो इसे जो देते हैं भी जो उसको एक रुपिया प्रत पौधा लिया जाता है जो कि इसमें के खादी, दवा और मद्दूरी सहीद मिला कर अपना जो परलाइट या जो मिला जाता है । किसान बुकिन करते हैं वो किसान किसान से खुद ही नहीं कर लुपिन करते हैं, और 25 दीन में तजार हो जाता है जैसे लेट अगावरू जल्दी कि बराइटिया है और देश में तलहन फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए क्रिशे विश्वर द्यालियों के दौरा नए नए किसमें विकिसित की जा रही है ये किसमें अधिक पैदावार के साथ साथ कीट एवम रोग रोधी होते हैं जैसे किसानों को फसल में लगने वाली लागत में कमी आती है और अधिक पैदावार में आए भी अधिक होती है इसकड़ी में छारखर रिस्थे बिर्सा क्रिशे विश्वर द्याली ने सोयाबीन की नई उन्नत किसम बिर्सा सोयाबीन चार विक्सित की है जिसे भारे सरकार द्वारा अधिसूचित कर दिया गया है करशी मंत्राले भारे सरकार की केंद्रिय उप समिती के सगसे सचिव से उप आयुक्त डॉक्टर दिलीब कुमार श्रिवास्तव ने बिर्सा करशी विश्वद्याले में विक्सित बिर्सा सोयबीन 4 प्रभेत की अधिसूचना चारी कर दी है बिर्सा सोयबीन 4 प्रभेत के पौधों की उचाई 55-60 से सेंटिमीटर तक होती है बीच आकार में लंबे और रंग हलका पीला भूरा हिलियम जैसा होता है जिसमें तेल की मात्रा 18 प्रतिशत तथा प्रोटीन 40 प्रतिशत होता है सोयबीन के इस किस्म की उत्पादन शम्ता 28-30 कोईंटल प्रति हैक्टियर है तथा ये किस्म 105-110 तिनों में पूरी तरह पक कर तयार हो जाती है ये राइजो कटोनिया रोग के प्रति सहंशील तथा तना मक्की और करधनी कीड़ों के प्रति सहंशील किस्म है इस प्रभेट का विकास ICAR अखिल भारतिय समन्वित सोयबीन अनुसंधान पर योजना की अधीन किया गया है उत्तर प्रदेश में किसानों का 50% बिजली बिल माफ करने पर चरणबध तरीके से काम हो रहा है किसानों को सचाई देने की बेतर विवस्ता योगी सरकार में हुई है इतनी भीशन गर्मी में बिजली की सबसे ज्यादा आपूर्ती करने के एतिहासिक काम में बिजली कर्मचारियों का महतफून योगदान है ये बातیں कैबिनेट मंतरी अर्विन कुमार शर्मा ने कहीं कैबिनेट मंतरी ने कहा के एक रोड मैपके जरिये उतर प्रदीश की अर्थविष्था वन बिलियन ड। बनाने की रहा पर चल रही है आने वाले पांस सालों में इस देश्या में आगे बढ़ेंगे नगरू का जीवन श्रेष्ट बनाने का काम हो रहा है इससे बस स्टेशन, स्कूल, स्पताल, मारिकल कॉलेज को बेहतर बना रहे हैं उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदितेनाद की नेतरत्व में पिछले तीन महीने में अभूत पूर्व काम हुआ है और आने वाले पांस साल में इस राचे को नए भारत के नए उतरप्रदेश के रूप में विकसत करेंगे उन्होंने बताया कि उतरप्रदेश में ऐसे उपभूगता थे जिन्होंने कभी बिछली का बिल नहीं दिया उन्होंने बताया कि इस पार रिकॉर्ड तोड बिछली का उतपादन किया गया उन्होंने बताया कि पिछले साल की अपीक शाह इस पार 36% बिछली का ज्यादा उतपादन कर उपभूगताओं को सप्लाई की है वहें ओर्जा उत्पादन करने की एकाईयों की उत्पादन शम्ता पिछले साल 66 प्रतिशत थी इस बार 80 प्रतिशत बढ़ गई है उत्तर प्रतिश की हमीरपूर जिले में यमुना नदी का जलस्तर बढ़ती ही जिला प्रशासन ने बार से निपटने की तयानिया शिरू कर दी हैं पिछले वर्ष यमुना और बेतवा दोनों नदियों ने जम कर गहर बर पाया था जिसमें मुख्याले की निचली बस्तियों सहित सैक्रो गाउं पानी में डूग गए थे बार की गंभीर इस्तिती से बचने के लिए मोधा बांध द्वारा नदियों के किनारे किनारे पीचेन का निर्मान भी कराया जा रहा है जिस्से नदियों के किनारे बसे गाउं को काटने से रोका जा सके तथा बाहर बचाओ के तैयारों के साथ बाहर से बचाओ के उपकरण भी तैयार किये गए हैं और ऐसम में पूर्वी जिलो समेट कुछ स्थानों में रविवार शाम से मध्यम से भारी वर्षा दर्च की गई है हालंकि बार के स्थिती में और सोधार हुआ है क्योंकि बार परभावित आबादी की संक्या सोमवार को घटकर 58,000 हो गई वहीं विश्मनात, कचार, डिब्रुगर, दीमा, हसाओ, मोरी गाओं और तामुलपूर अभी भी बार से परभावित हैं साथी 382 हेक्टर करशी भूमी भी पानी में दूबी हुई है गुभार्टी के शेत्रिय मौसम विज्ञान केंडर ने राचे में अगले कुछ दिनों में बिजली गिरने और भारी से बहुत भारी वर्षा की भविश्यवानी की है और आई अब देखते हैं देशपर की मंडियों का भाव क्रिश्यपज मंडियों में इन दिनों टमाटर के आवक सामान निभनी हुई है तो नवर को अधिकांश मंडियों में टमाटर बिखवाली के लिए पहुचा वहें बात इसके भाव की करें तो अठारा जुलाई को ज्याज़तर मंडियों में टमाटर के सौधे नर्मे के साथ हुए हाला कि कुछ मंडियों में इस दौरान टमाटर के भाव में कोई बदलाव देखने को नहीं मिला एक मार्कनेट के मुताबिक गुजरात की राजकोट मंडि में 16 जुलाई को टमाटर का भाव रहा 3750 रुपे जो कि 18 जुलाई को 500 रुपे टूटकर 3250 रुपे प्रतिकुइंटल हो गया वहीं हमाचल पुदेश की बालंपूर मंडि में 16 जुलाई को टमाटर का भाव रहा 1500 रुपे जो कि 18 जुलाई को 50 रुपे लुड़कर 1450 रुपे प्रतिकुइंटल हो गया राजस्थान की बात करें तो यहां की गूलू वाला मंडि में भी इस दौरान किरावट का सिलसिला जारी रहा यहां 18 जुलाई को टमाटर का भाव 500 रुपे गिरकर 2500 रुपे से 2000 रुपे पर आ गया उत्तर प्रिदेश की तरफ रुख करें तो यहां की गाल्याबाद मंडि में इस दौरान टमाटर का कारोबार स्थेर भाव पर हुआ यहां 16 और 18 जुलाई को टमाटर बिना किजी बदलाव के 1900 रुपे पर विका इस साल तीश में टमाटर की उपज में बढ़त कानुमान है बीते साल के मुकाबले इस साल टमाटर की पैदावार में 5 लाग टन से अधिक की बढ़ोतरी हो सकती है कुशी मंत्राले की ओर से बागवानी फसलों के लिए चारी तीसरे आंकलन की मताबिक देश भर में साल 2020 के दौरान डमाटर की उपज 2 करोड 10 लाग टन के पार जा सकती है जबकि बीते साल के सवानब्धी के दौरान उपज 2 करोड 5 लाग 50 हजा टन की ही हुई थी बतादे के देश से होने वाले सब्जियों की निर्यात में इस साल अपरेल महिने के दौरान कमी देखने को मिली है एपीडा की ओर से हाल ही में जारी ताजा अंकडों के अनुसार सांग दो हजार बाइस में अप्रेल महिने के दौरान देश से कुल सब्जियों के निर्याद में 9,399 तन की कमी आई है सांग दो हजार बाइस में अप्रेल महिने के दौरान सब्जियों का कुल मिर्याद 2,50,420 तन का हुआ है जबकि बीते साल इस दौरान निर्याद 2,69,819 तन का हुआ था क्रिश्य पज मंडियों में इन दिनों तिल के आवग सामान निपनी हुई है सुन्वार को गुजरात की ज्यादातर मंडियों में तिल बेकवाली के लिए पहुची बात इसके हाजिर भाव की करें तो एगमार्क नेट के अनुसार गुजरात की धोराजी मंडियों में 16 जुलाई को तिल का भाव रहा 11,605 रुपए 18 जुलाई को इसके भाव में 226 रुपए की तेजी आई और भाव 11,880 रुपए पर जा पहुचा जुची के ही जस्दर मंडी में भी जुरान तिल के सौदों में मजबूति के साथ का रुबार हुआ यहां 16 जुलाई को तिल का भाव था 11,500 रुपए 18 जुलाई को इसके सौदे 250 रुपए की उच्छाल के बाद 11,750 रुपए पर हुए वहीं द्रोल मंडी में 18 जुलाई को तिल का भाव रहा 11,440 रुपए वहीं उत्तर प्रदीश की ललिदपूर मंडी में 18 जुलाई को तिल के सौदे 9,060 रुपए पर हुए वहीं महोबा मंडी में 16 जुलाई को तिल का भाव रहा 9,050 रुपए जो कि 18 जुलाई को 130 रुपई की बढ़त के बाद 9,180 रुपई हो गया इस साल तेश्ट में तिल की पैदावार में बढ़त देखने को मिल सकती है घरेलोस तरतर खरीफ तिल उपज बीते साल के मुगाबले 40,000 तन ज्यादा होने की उमीद है जिसका असर क्रिशी पजबंडियों में तिल के बाजार भाव पर पड़ता दिख सकता है क्रिशी मंत्राले की ओर से हाल ही में जारी तीसरे अगरी मनुमान के मताबिक साल 2021 के दौरान खरीफ तिल की उपज 8,57,000 तन होने का अनुमान है जबकि बीते साल इस दौरान तिल की पैदावार 8,17,000 तन ही रही थी वही कुल तिलहन की पैदावार पर नज़र डाले तो इस साल कुल तिलहन की उपज रिकॉर्ड इस्तर पर पहुंच सकती है कृशी मंत्राले की ओर से साल 2021 के लिए हाल ही में जारी तीसरे अग्री मनुमान के मताबिक गरेलो स्तर पर कुल तिलहन की पैदावार बीते साल के मुकाबले 25,000,000 तन से ज्यादा होने की उमीद है जिसका से रिश्य उपजमंडियों में तिलहन के बाजार भाव पर पर दादिख सकता है साल 2021 के दोरान कुल तिलहन की पैदावार 3,84,000,000 तन के पाल जा सकती है जोकि साल 2020 के दोरान कुल तिलहन की उपज 3,69,46,000 तन रही थी और आई अब जानते हैं कि इस मौसमे किसान कैसे रखें अपनी खेतों का ख्याल मध्य गुजरात की किसान इस समय 20-25 दिनों की हो चुकी धान की रोपाई मुख्य खेत में कर लें एक जगापर 2-3 पौध ही लगाएं पंक्ती से पंक्ती की दूरी 20 सेंटीमीटर जबकि पौधों के बीच 15 सेंटीमीटर की दूरी रखें मध्य गुजरात में ही बाजरा, मूंग, उड़त और अरहर की बुवाई करते रहें यही बाजरे और कपास में जहां दो या दो से ज्यादा अधिरित पौधे अंकुरित हुए हों वहां विरलिकरन करें इसके साथ ही बोई गई फसलों में खाली जगहों को भरने का काम कर लें मध्य गुजरात में ही सब्जियों को कीटों से बचाने के लिए जाल से ढगें इसके अलावा नरसरी से जलनिकासी की विवस्था भी कर लें वहीं दक्षन गुजरात में धान और बाजरे की नरसरी से अतिरिक्त बारिश के पानी को निकालने की विवस्था करें उत्तरी गुजरात में मिर्च, टमाटर और बैंगन के रोपाई मुख्य खेत में करें उत्तरी गुजरात में ही इस समय सिंचित संकर कपास और बीटी कपास की बुवाई कर सकते हैं इसके अलावा यहां यह समय मुंग फली, मक्का, अरहर, लोबिया, बाजरा, तिल और मुंग के अलावा चारा फसलों की बुवाई के लिए भी उपियोगत है उत्तरी गुजरात में ही इस समय पपीते के बागों से पानी बाहर निकालने की विवस्था करें इसके साथ ही पपीते की जड़ों पर मिट्टी चढ़ाने का काम करें सौराष्ट और कच्छ में परियाप्त बारिश के बाद कपास की समय पर बुवाई करें यहीं इस समय मोंगफली की बुवाई करते रहें लेकिन बुवाई से पहले बीच को अपचारित ज़रूर कर लें यहीं इस समय दिल, दलहन और भाजरे की बुवाई कर सकते हैं सौराष्ट और कच्छ में है इस समय भिंडी, गौारफली, राजमा, लोबिया, तूर और चौलाई की बुवाई करते रहें यह समय करेली की बुवाई के लिए काफी बहतर है करेली की बुवाई फरवरी मार्च और जून जुलाई में की जाती है करेली की बुवाई के लिए एक हेक्टेर के लिए पांच से छे किलो बीज पर याप है बुवाई करते समय ध्यान रखे कि पंक्ती से पंक्ती की दूरी 120 सेंटिमीटर और पौध से पौध की दूरी 60 सेंटिमीटर रखे किसान करेली की कई किस्मों की बुआई कर सकते हैं जैसे पूसा विशेश करेली के इस किस्म की बुआई उत्री भारत के मैदानी शेक्त्रों खासकर, हर्याना और दिल्ली में की जा सकती है इस किस्म की एक हेक्टेर में डेड़ सो कुइंटल तक पैदावार ले सकते हैं और दिल्ली में लगानी के लिए उप्युक्त है। दो की भी बुआई कर सकते हैं। करेली के फसल में फल मखी के हमले की आशंका बनी रहती है। विशेशग्यों की सलहा से केट प्रभावी जगह पर ही करे। और खेटी के साने के साथ साथ आई ये नज़र डालेते हैं कुछ और महत्तपून खबरों पर खास खबर में। राजिस सभा की कारवाही दूसरे दिन भी बाधित हुई। अगामे और नारे बाजी पर नहरास की चताई। शिफसेना की शिंदे गुट और उधव गुट की लड़ाई अब लोग सबाह दिक्ष तक पहुँच गई है। शिंदे गुट दूआरा अपनी कारे कारणी के अलान के बाद उधव गुट की तरफ से लोग सबाह दिक्ष को पत्र भेजा गया है। उपराष्ट पती चिनाओ की विपक्षी उम्मेदवार मारगरेट अलवा ने नई दिली में अपने नमांकन पत्र दाखिल किया। उपराष्ट पती पत के लिए 6 अगस को चिनाओ होना है। मौजुदा उपराष्ट पती एमें के अनाईडू का कारे कारे का 10 अगस को समाप्थ होगा। पश्चिम बंगाल के पूर्व राजेपाल और एंडिये के उपराष्ट पती पत के उमेदवार जगदीब धनखर ने सोमवार को अपनी उमेदवारी का परच़ा दाखिल किया। जगदीब धनखर ने कई सीटों में नामंकन दाकिल किया। पहले सेट में उनके प्रस्तावक प्रधान मंतरी नरेंडर मोधी स्वेम थे। भारत अफरीका विकास साज़दारी पर सी आई आई एग्जिम बैंक कौनक्लेव के उधगाटन सतर में केंडरी वानिचे मंतरी पी उशकोयल ने बिल्डिंग आ रेजिलियंट अफरीका एन्हांस्ड रोल आफ इंडिया पर इंडिया एग्जिम बैंक का प्रकाशन चारी क केंडरी मंतरी पी उशकोयल ने कहा कि रक्षा विनिर्मान और वेपार भौतिक और डिजिटल बुनियादी धाचा और स्टाटअप प्रस्तिती की तंतर भारत अफरीकी साज़दारी के लिए शेत्र हो सकते हैं राश्वियापी कोविटी का करना भ्यान के तहर देश में अब तक सो करोड तैसलाग से अधिक कोविड रोधी टीके लगाई जा चुके हैं सौस्तिम मंतराले ने बताया कि सौंवार को 27 लाग 78 हजार से अधिक टीके लगाई गए तो किसान समझार में फलहाल इतना ही अनुमती दे नमस्कार